This news is brought to you by भूशिन ज्वेलर्स, सोना खरीदो, सोना जीतो, स्वन सम्रिधी योजना और unwanted demands भी कर रहा है, कभी कार्याले में उसका हाथ पकड़ रहा है, तो कभी काम करवाने के लिए quarter भुला रहा है SP मंडी ने 22 दिन पहले ही DSP सरकागाट को मामले की जांच के आदेश दे रहे थे 20 दिनों तक कोई कारेवाही न होता देख रिंकू चंदेल ने, फिर से SP मंडी से न्याय की गुहार लगाई थी और जितावनी दी थी कि अगर समाई रहते कारेवाही नहीं की गई, तो जिला मुख्याले पर अंशन पर वो बैट जाएंगी मामले में भड़ते दवाग को देखते हुए, बीती रात सरकागाट थाना में, बीडियो सरकागाट के खिलाफ, धारा 354-A के तहत, FIR दर्ज कर ली गई मामले की जाज खुद DSP सरकागाट कर रहे है ASP मंडी पुनीत रगु ने बीडियो सरकागाट के खिलाफ, FIR दर्ज करने की पुष्टी की है उन्होंने बता कि आज महिला प्रधान के CRPC की धारा 164 के तहत, सरकागाट कोट में बयान भी दर्ज कर वा दिया गया है उन्होंने बता कि मामले की पूरी तरह से चानवीन के बाद ही FIR दर्ज की गई है और आगे भी नियमनुसार कारेवाही अमल में लाई जा रही है कुछ समय पहले एक महिला प्रधान उन्होंने एक शिकायत पुलिस सरकागाट को सौपी दी SDPO सरकागाट ने अपनी जांचेफ सो कल पूर्ण करकर उसमें तथ्यों को पाया है और उसके बाद SHO सरकागाट है उनको दिल्डिश दिये गए थे कि इसमें FIR दर्ज करकर अगामी कारवाई अमल में लाई जाए इसके तदोपरांत पुलिस सरकागाट द्वारा एक FIR जो है वो इसमें दर्ज की गई है Under section 354A और उसमें जो महिला शिकायत करता है उनका आज 164 CRPC का ब्यान जो है वो नियाले में दर्ज करवाया गया है और इसमें अगामी कारवाई जो है वो नियाले मनजार अमल में लाई जा रही है संध्याओं का हिमाचल और पंजाब के स्टार कलाकारों के साथ साथी 100 से ज्यादा सोलन शॉपिंग फेर के स्टाइल्स तथा जूले भी रज्यस्तरिय कबडडी का फोड़ा मैच स्कूली बच्चों की डांस प्रतियों गिता हिमाचल आइडल गायन प्रतियों गिता और उभरते गायकों की स्टार नाइट्स तथा और भी बहुत कुछ और हाँ खाने के शौकीनों के लिए लजेज फूड फेस्टिवल और हिमाचली व्यंजन खास अकर्शन तो लोग खीजी डेट्स 15 से 22 सितंबर ठोडो ग्राउंड सोलन में हिमाचल उचसब में परफॉर्मेंस देने के लिए ओडिशन्स 10 सितंबर को सोलन में संपर्क करे 96 251 11 411 918 73 600 98 571 325